आज आपको मैं कुछ pump seal के बारे में बताऊंगा। एक बड़ी प्रॉब्लम पैदा होती है जब कभी कोई पंप वाटर लीकेज शुरू हो जाती है तो आपको उसकी pump seal को चेंज करना होता है। उसमें एक जो सबसे बड़ा मसला आता है, आ, बहुत से पंप ऐसे होते हैं जिसके के अंदर जो नट या बोल्ट या जो भी चीज़ होती है उसके अंदर उसको टाइट करने के लिए वो Anticlockwise होती है। तो आपको समझ में नहीं आ रहा होता कि आप उसको खोलना चाह रहे होते हैं, लेकिन क्योंकि वो Clockwise है, आप उसको Anticlockwise घुमाना है या उसको Clockwise घुमाना है, ये एक परेशानी पैदा हो जाती है। बाज़ को आप Anticlockwise घुम करेंगे तो वो टाइट होगा और बाज़ को आप Clockwise घुमाएंगे तो वो लूज़ होगा। इसके बजाय कि वो टाइट हो जाए वो लूज़ हो जाता है। तो ये मेरे पास एक pump seal है, mechanical pump seal हो चाहे या किसी भी किस्म की आ, सील के अंदर आपको ये मिलेगी। तो इसके अंदर जो सबसे बड़ा मसला आता है वो आप यहाँ आके देखें इसको, वो आपको इसके थ्रेड नज़र आ रहे होंगे। ये थ्रेड जब आपका pump seal लीकेज करना शुरू करा तो ज़ाहिर है आप सबसे पहले pump seal ख़रीद के लेकर आते हैं। तो आप जब पंप को खोलना चाह रहे होते हैं, आप उसको खोलना की कोशिश कर रहे होते हैं, दरअसल आप उसको टाइट कर देते हैं क्योंकि उसके थ्रेड जो है वो Anticlockwise होते हैं। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको इसको कैसे तलाश करना है कि ये आप इसके ऊपर ये अपना नाखून यूँ करके रख लें और आप इसको टाइट करना शुरू करें। टाइट ना करें, आप ऐसा करें, आप इसके ऊपर अपना नाखून रखें और आप इसको खोलना शुरू करें। आप जब इसको यूँ करके खोलना शुरू करेंगे तो इसको खुलना चाहिए, लेकिन आप देख रहे होंगे कि ये थ्रेड तो पीछे की तरफ चलते चले जा रहे हैं। आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये मैं आप खोलना चाह रहे हैं, लेकिन ये दरअसल आप टाइट करते चले गए। ये मेरा नाखून जो पहले वहाँ था अब यहाँ तक आ गया। तो आप क्या करेंगे, आप कहेंगे कि ना मैं टाइट करें, तो आप इसको टाइट करने के लिए आप यूँ करना शुरू करेंगे। आप ये समझ रहे हैं कि ये टाइट हो रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ कि ये क्या होगा कि मैं इसको घुमाते जा रहा हूँ तो ये टाइट होने के बजाय ये देखें, ये मेरा ना ये इस पे से आगे आ गया। इससे मुझे ये बात पता चल गई कि इसके जो थ्रेड हैं वो काउंटर Clockwise हैं। तो आप इस तरह इसके नट एंड बोल्ट को चेक कर सकते हैं इससे पहले कि आप उसको टाइट कर दें।